हेलो फेंट्स मैं मॉंटी जैग्यासी मेरे सुटिप चल मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ फ्रेंट्स आज मैं लाया हूँ आपके लिए एक बहुत ही पढ़िया स्टोरी जिसे सुनकर आप अपनी लाइफ में बहुत आगे तक जा सकते हैं शुरू करने से पहल करते हैं आज की हमारी स्टोरी जिसका टॉपिक है डू वाट यू लाइक टू डू मतलब वह करो जो आप करना चाहते हो आज राजेश और पल्लवी के घर खुशी का महल था और हो भी क्यों ना उनके घर 5 साल बाद एक बेटे का जन्म हुआ दो उसका नाम सोचने में लग और फाइनली उसका नाम रखा गया लक्ष राजेश और पल्लवी अपनी संतान के बार में कई सपने देख रहे थे और दोनों ने पहले ही सोच रखा था कि वो अपने बेटे को डॉक्टर बनाएंगे जैसे ही लक्ष चार साल का हुआ उसका एड्मिशन शेयर के अच्छे स क्लास हेलवाद में उसे सब्जेक्ट सेलेक्स करने की बारी आई चाहते हुए भी उसे भाइय लग्त करना पड़ा, क्योंकि उसके पैरेंट्स चाहते तो वो ड़क्टर बनें। लक्त ने अपने पीरेंट्स को बता है कि उसे पेइंटर बनना है ना कि डॉक्टर लेकिन उसके पेइंट्स ने ये बात नहीं मानी उन्होंने बोला कि painting में कोई future नहीं है आपको doctor बनना है तो मजबूरी में उसे बायोले नहीं पड़ी Class 12 करने एक बाद उसे Medical College Medimition भी मिल गया और पढ़ाई पूरी करने एक बाद उसने अपनी cleaning भी खोल दी कुछ समय बाद उसकी शादी हो गई और एक प्यारी सी बेटी भी हो गई पर उसके मन में कहीं ने कहीं एक था कि उसको painter बनना है तो उसने सोचा कि मैं अपना सपना अपनी बेटी की जरीव पूरा करूँगा अपनी बेटी को मैं painter बनना चाहूँगा क्योंकि वो खुद नहीं बन पाया तो दोस्तों हम इस तरह की पहले भी कई बात सुन चुके होंगे और पढ़ चुके होंगे कई मूवी भी देखिए हैं हमने जैसे 3D एर स्थारे जमीन पर पर जब असलियत में हमें अपने बच्चों पर अप्लाई करने की बात आती है हम अपने बच्चों को दूसरे से कंपेर करने लगते हैं और यह सोचने लगते हैं जो काम हमने नहीं किया वो हम अपने बच्चों से करवाएंगे या समाच या आदी क्या कहाएगा अभी जरूरत है अपने बच्चों को पूरी समझ देने की और उने उनके पसंद का करियत सिलक्ट करने की आजादी देने की अगर हम जीवन में सफल होना चाहते हैं तो वही करे जो हमें पसंद हो आपने कई लोगों के बारे में सुना होगा जिनका लोगों ने पहले बहुत मजा कुड़ाया पर आज हुआ सब उनकी तारीफ करे बिना नहीं चुटते जैसे सचिंत दुलकर, लत्ता मगिशकर, संदीप आश्वारी आदी आदी अगर उनके पैरेंट्स भी उनके किसी और फील्ड में जाने के लिए वाद्द करते तो उनका क्या होता आप खोदी सो सकते हैं तो पैरेंट्स आपसे रिक्वेस्ट है अपने बच्चों को आप उनका मन पसंद केरियर चुनने का मौका दे आप उनका एक बार देख सकें कि वो आगे क्या कर सकते हैं और बच्चे भी ध्यान रखें कि आपको अपना केरियर के अपने साफसी चलना है आपको किसी को सुनना नहीं है थैंक्यू फ्रेंड्स डू लाइक एंड सस्क्राइब मैं चैनल